डियर स्टूडेंट, आपका अपना YouTube channel The Sandesh Institute में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Sarvesh Srivastava. आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे ट्रिपल सी के बारे में, जो कि ट्रिपल सी का कैसे आपको फॉर्म कैसे फिल करना होता है और इसके साथ ही साथ जो है आप ट्रिपल सी एग्ज़ाम्स को कैसे आप पास करेंगे, आप किस ट्रिक मेथड का आप यूज़ करेंगे ताकि आप उस एग्ज़ामिनेशन को आप फर्स्ट अटैम्प्ट में आप उस चीज़ को क्लियर कर पाएँ। सो चलिए हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले आपको हम बता दें कि यदि आप हमारे चैनल पर आप नए हैं तो आप हमारे चैनल को आप सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए और उसके बगल में बेल आइकन है उसको भी आप प्रेस कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियोस जो है आपको हमेशा आपको मिलती रहेगी। सो चलिए हम क्लास को इसका स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं सबसे पहले हम कि ट्रिपल सी जो होता है, यहाँ पर देख रहे हैं कि जो CCC लिखा गया है इसका फुल फॉर्म जो होता है कोर्स ऑन कंप्यूटर कंसेप्ट होता है। ठीक है, यानी कि ट्रिपल सी का जो फुल फॉर्म क्या होता है, कोर्स ऑन कंप्यूटर कंसेप्ट होता है। तो यह जो है यह एक सर्टिफिकेट कोर्स होता है और ये डोएक सोसाइटी के द्वारा इसको जो है कराया जाता है। मतलब कि एक सोसाइटी है जिसका नाम आपका डोएक है और उसी सोसाइटी के द्वारा जो है इसको कराया जाता है। ये जो कोर्स होता है ये थ्री मंथ का कोर्स होता है। ये जो कोर्स होता है थ्री मंथ का कोर्स होता है। ठीक है, और इस कोर्स को जो आप कर लेंगे तो आप किसी भी गवर्नमेंट जॉब में, ठीक है, यानी कोई भी गवर्नमेंट जॉब की यदि कोई वैकेंसी निकलती है तो वहाँ पर जो है जैसे कंप्यूटर का डिप्लोमा माँगता है, तो कंप्यूटर का जब डिप्लोमा माँगता है तो वहाँ पर जो है ट्रिपल सी स्पेशली यदि आप ट्रिपल सी लिखा है तो वहाँ पर तो आपको ट्रिपल सी ही लगाना होगा, लेकिन अदरवाइज यदि केवल कंप्यूटर डिप्लोमा मांगा है तो जो इसको भी लगा सकते हैं और इससे भी यदि यदि कोई आपने डिप्लोमा लिया है कंप्यूटर का तो आप उसको भी यूज कर सकते हैं। इसके आप देखेंगे इसके बाद यूपी ट्रिपल एस सी में आप जानते हैं कि यूपी ट्रिपल एस सी से जितनी भी वैकेंसी आ रही है, जैसे लेखपाल है, बीडीओ है, तो उसमें जो है ट्रिपल सी नेसेसरी कर दिया है, यानी कि आप ट्रिपल सी पास आउट रहेंगे तभी आप यहाँ पर फॉर्म यूपी ट्रिपल एस सी की फॉर्म आप फिल कर पाएंगे। ठीक है, तो ट्रिपल सी आपको पास होना जरूरी होगा, जो कि थ्री मंथ का ये कोर्स होता है। इसके बाद जो है अब ये बात आती है कि ट्रिपल सी का फॉर्म कैसे भरा जाता है। ठीक है, तो ट्रिपल सी का फॉर्म जो है आप दो कैटेगरी में फिल कर सकते हैं, एक तो डायरेक्ट होता है और एक होता है इंस्टीट्यूट के द्वारा आप उसको भर सकते हैं। यानी कि डायरेक्ट का मतलब ये होता है कि आप ऑनलाइन शॉप पर जाकर आप फॉर्म को आप वहां पर फिल करा सकते हैं और इंस्टीट्यूट के द्वारा जो होता है, यानी कि आप किसी भी सेंटर पर आप जाएंगे, कंप्यूटर सेंटर पर जाएंगे, आप वहां पर भी फॉर्म आप इसको भर भर सकते हैं। दोनों में डिफरेंट क्या होता है? डिफरेंट यही होता है कि जब आप डायरेक्ट यदि आप फार्म फिल करते हैं तो आपके सर्टिफिकेट पर जो होगा डायरेक्ट लिख कर आता है, और यदि आप किसी इंस्टीट्यूट के, आ, के द्वारा यदि आप फार्म भरते हैं तो आपके जो सर्टिफिकेट होगा उस सर्टिफिकेट पर जो है उस इंस्टीट्यूट का नेम होता है और बाकी सारी चीज़ें उसमें कोई डिफरेंट और नहीं है, है ना। इसके बाद जो है यहाँ पर ट्रिपल सी में हंड्रेड क्वेश्चंस जो है पूछे जाते हैं, यानी कि हंड्रेड क्वेश्चन जो होता है ट्रिपल सी में पूछा जाता है। उसमें होता क्या है कि ऑब्जेक्टिव टाइप के जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन होगा और इसके बाद जो है ट्रू फॉल्स के क्वेश्चंस वहाँ पर मिलेंगे, है ना। तो ऑब्जेक्टिव में जो है ये 50 क्वेश्चंस आपको मिल जाते हैं और ट्रू फॉल्स में आपके 50 क्वेश्चन मिल जाते हैं। लेकिन थोड़ा सा आप यहाँ पर देखेंगे कि 50 क्वेश्चन जो है इसके पहले जो है एग्जाम हुआ करता था तो उसमें 50 क्वेश्चन ट्रू फॉल्स के आता था, लेकिन कुछ यहाँ पर थोड़ा सा न्यू कैटेगरी आपका यहाँ पर अपडेट किया गया है। यहाँ पर क्या किया गया है कि 50 क्वेश्चन जो ट्रू फॉल्स आता था वहाँ पर उसको जो है 10 से 15 के बीच कर दिया, है ना। कोई 10 और 15 के बीच कभी-कभी होता है, कभी 15 से लेकर आपका 20 के बीच होता है, यानी कि आप जो है इसी के बीच रहेगा, यानी कि 10 से 15 क्वेश्चन ट्रू फॉल्स का हो सकते हैं या 15 से 20 क्वेश्चन जो है ट्रू फॉल्स के हो सकते हैं और बाकी जो होगा ऑब्जेक्टिव वहाँ पर क्वेश्चन मिलेंगे, है ना। तो इस टाइप का जो है आपको ये फॉर्मेट होता है क्वेश्चन का। और सबसे बड़ी बात ये है कि इसमें आपको कोई निगेटिव मार्किंग नहीं होता है, यानी कि आप क्वेश्चन जो भी आता है तो आप उसको सॉल्व करते हुए आप उसको कंप्लीट कर लेंगे, ताकि जो है यहाँ पर कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। ऐसा आपको नहीं है कि आपको कोई गलत हो जाएगा तो उसके माइनस आपको किया जाएगा, ठीक है, उसका कोई निगेटिव मार्किंग नहीं है। हाँ, प्लस पॉइंट इसमें थोड़ा सा आपका ये इसको ध्यान देना पड़ेगा कि यहाँ पर जो होता है, जो भी आप क्वेश्चन जब सॉल्व करेंगे ना तो उसमें जो होता है थर्टी सेकेंड का थोड़ा सा टाइम सेट किया गया है, यानी कि जैसे आपका फर्स्ट क्वेश्चन जब आपका डिस्प्ले होगा स्क्रीन पर तो उसमें आपका जब आप नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो थर्टी सेकेंड के बाद ही सेकेंड क्वेश्चन आएगा, जिस चीज़ को थोड़ा ध्यान देना पड़ेगा। इसके बाद जो फिर आप नेक्स्ट पर क्लिक करते हैं फिर थर्टी सेकेंड आपका टाइम टाइम लगेगा, तो टाइम आपका सेट कर दिया गया है, है ना। तो इसमें यही होगा कि जो क्वेश्चन स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है उसका आप आंसर आप उसको देकर ही आप नेक्स्ट पर क्लिक करें, नहीं तो यदि आप ऐसा मेंटलिटी बना के चलते हैं कि जो क्वेश्चन आ रहा है पहले आप उसको कर लेते हैं, इसके बाद जो नहीं आ रहा है उसको बाद में करेंगे, तो आप ऐसा जब करते हैं तो आप क्या करेंगे, यानी कि जब आप बैक जाएंगे किसी भी क्वेश्चन को फिर रीड करने के लिए तो बैक जाने में भी आपका थर्टी सेकेंड लगेगा और फॉरवर्ड जाने में भी थर्टी सेकेंड का टाइम लगेगा, ठीक है। तो इसमें आपका टाइम लॉस हो जाएगा, टाइम ओवर भी हो जाएगा, इसमें आपका क्वेश्चन अटेम्प्ट नहीं कर पाएंगे, ठीक है। तो हमारा कहना यही है कि जो भी क्वेश्चन इसके स्क्रीन पर डिस्प्ले हो रहा है आप उसको सॉल्व करके जो है आप उसको नेक्स्ट पर क्लिक कर दीजिए, है ना। इसके बाद जो है इतना प्रक्रिया करने के बाद जो है इसमें ट्रिपल सी में क्या-क्या क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और किन किन टॉपिक से क्वेश्चन किए जाते हैं, ये सबसे बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट आता है। इसमें यहाँ पर देखेंगे कि हमने यहाँ पर पॉइंट लिखा हुआ है। पहला आपका जो है फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर, कंप्यूटर के बारे में आपका, यानी कि फंडामेंटल ऑफ कंप्यूटर के बारे में इसमें क्या होगा कि कंप्यूटर की बेसिक इंफॉर्मेशन आपसे पूछी जाती है, यानी कि बेसिक इंफॉर्मेशन में जैसे काइंड्स ऑफ डिवाइस के बारे में आपका पूछा जाता है, input device, output device, processing के बारे में वहाँ पर आपका पूछा जाता है। इसके बाद काइंड्स ऑफ प्रिंटर के बारे में वहाँ पर पूछा जा सकता है। इसके बाद काइंड्स ऑफ सॉफ्टवेयर के बारे में पूछा जा सकता है, ठीक है। इसके बाद ये सब सारे आपके पॉइंट आते हैं फंडामेंटल के थ्रू। तो आपको करना क्या होगा कि आप इन इन पॉइंटों को जो है आप फंडामेंटल का जो बेसिक पॉइंट होता है आप उसको पढ़ लेना है। इसके बाद नंबर आ जाता है जो है लिब्रो ऑफिस का, ठीक है। देखेंगे ऑफिस जो होता है, ऑफिस यहाँ पर देखेंगे दो ऑफिस, एक आपने एम एस ऑफिस तो आपने पढ़ा ही होगा। एम एस ऑफिस में आप देखते हैं कि इसमें वर्ड आता है, इसके बाद इसमें एक्सेल होता है, वर्ड एक्सेल हो, हो गया, इसके बाद पावर पॉइंट हो जाएगा, इसमें पावर पॉइंट होता है, इसके बाद इसमें एक्सेल होता है, यानी कि इसमें आपके फोर टाइप के इसमें प्रोग्राम आपका आता है एम एस ऑफिस में, ठीक है। तो इसमें लिब्रो ऑफिस से क्वेश्चन आ रहा है, यानी कि यदि आप एम एस ऑफिस यदि आप अच्छे से पढ़े हैं, यानी कि word, Excel, power point, Excel बहुत अच्छे से आपने कंप्लीट किया है, तो आपको घबराने की आपकी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि लिब्रो ऑफिस जो है वो एम एस ऑफिस से ही कॉपी किया गया है। यानी कि ऐसा नहीं कि सब कुछ सिस्टम उसका बदल गया है, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं कि उसका जो फुल फॉर्म बदल गया है, उसका शॉर्टकट की चेंज हो गया, ऐसा कुछ भी नहीं है। यानी कि आप इसमें थोड़ा बहुत आपको कुछ फीचर्स को बदल दिया गया है। जैसे आप इसमें थोड़ा सा ध्यान देंगे, आप एग्जाम जब देने जाएंगे तो आप यहाँ पर लिब्रो ऑफिस में जो फोर टाइप के जो प्रोग्राम आपके आ रहे हैं, राइटर है, इम्प्रेस है, इसके बाद कैल है, इसके बाद बेस है, ये जो फोर टाइप के प्रोग्राम आ रहे हैं, इसका जो है क्या करना है आपको, उसका एक्सटेंशन नेम आपको देख लेना है, है ना, कि उसका एक्सटेंशन नेम क्या है। उसका एक्सटेंशन नेम और इसका एक्सटेंशन नेम दोनों का आपका डिफरेंट है, अलग अलग है आपका। तो इस चीज़ को थोड़ा सा आपको ध्यान देना होगा। इसके बाद नंबर आता है इंट्रोडक्शन ऑफ ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में। ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में आपको पढ़ना होगा क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आते हैं। ऑपरेटिंग सिस्टम जैसे सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है, सिंगल यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम जिसको हम डास बोलते हैं, होता है ना, जो कि डास का पूरा फुल फॉर्म क्या होता है, डिस्क ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। उसी तरह से आपका मल्टी यूजर ऑपरेटिंग सिस्टम होता है। तो ये ऑपरेटिंग सिस्टम के बारे में आपको थोड़ा सा पढ़ना पड़ेगा।
इसके बाद आपका नंबर आता है डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज के बारे में आपका, ठीक है, डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज के बारे में आपका आता है। यहाँ पर क्या होगा कि कुछ फाइनेंशियल रिलेटेड कुछ क्वेश्चंस आते हैं ट्रिपल सी में, तो आप उसको भी थोड़ा सा वहाँ पर पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद नंबर आता है इंटरनेट का। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट आपका इंटरनेट और नेटवर्किंग से क्वेश्चन ट्रिपल सी में आपसे पूछा जाता है अक्सर, यानी कि इंटरनेट के बारे में आपको होगा कि इंटरनेट का विकास कब किया गया था, इंटरनेट से रिलेटेड, इंटरनेट से रिलेटेड जो भी फुल फॉर्म आ रहे हैं आप उसको भी पढ़ना पड़ेगा। इसके बाद नेटवर्किंग होता है, नेटवर्किंग आपको थ्री टाइप्स की नेटवर्किंग, लैन मेन वेन आपको पढ़ना पड़ेगा, उसका फुल फॉर्म आपको जानना पड़ेगा, नेटवर्किंग से कितनी कैटेगरी में हम लोग नेटवर्किंग करते हैं इसके बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा। तो जब आप इतने पॉइंट्स को जब आप पढ़ लेंगे, ठीक है, और इसके साथ ही साथ जो है यहाँ पर आपको फुल फॉर्म भी आपको पढ़ना पड़ेगा, यानी कि इसमें जो फुल फॉर्म आपके आते हैं, इसके बाद उसके साथ ही आपको शॉर्टकट की आपको देखना पड़ेगा, यानी कि शॉर्टकट की में आपके वर्ड है, एक्सेल, पावर पॉइंट, एक्सेस, यानी कि इन सभी सारे पॉइंट को जो भी इसमें प्रोग्राम आते हैं उसके प्रोग्राम में यदि जो भी शॉर्टकट की आ रहा है, यदि शॉर्टकट की यदि आप उसको याद कर लेते हैं तो बहुत ही सिंपली परीक्षा आपका निकल जाएगा। इसके बाद फुल फॉर्म को भी आपको देख लेना है कि जी यू आई का फुल फॉर्म क्या होता है, सी यू का फुल फॉर्म क्या होता है, सी पी यू का फुल फॉर्म क्या होता है, है ना, रोम का फुल फॉर्म क्या होता है, रैम का फुल फॉर्म क्या होता है, ये सब जितने भी रिलेटेड इससे हैं इसका पूरा फुल फॉर्म आपको याद करना होगा, शॉर्टकट की भी आपको याद करना पड़ेगा। जब आप इतना पॉइंट्स आपको थोड़ा सा आप पढ़ लेते हैं तो आप एग्जाम में आप जाते हैं तो आप बहुत ही सिंपली जो है आप एग्जाम को आप आसानी से पास कर लेंगे। जब आप पास करते हैं तो आपके सर्टिफिकेट पर क्या होता है, कुछ ग्रेड लेवल दिया जाता है। वह ग्रेड लेवल क्या होता है कि जैसे 50 से 54 के बीच यदि आप होते हैं तो डी ग्रेड आपको मिलेगा, यानी कि 50 से 54 तक यदि क्वेश्चन आप सॉल्व करते हैं, 100 नंबर का क्वेश्चन होगा, 100 मार्क्स का होगा, ठीक है, तो आप 50 से 54 तक जो है यदि आप क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो डी ग्रेड मिलेगा। इसके बाद 55 से लेकर आपका 64 तक रहेंगे, इस कैटेगरी में रहते हैं तो सी ग्रेड आपको मिलेगा। इसके बाद 65 से लेकर आपका 74 के बीच चलेंगे तो वहां पर बी ग्रेड आपको मिलेगा, ठीक है। इसके बाद 75 और 84 के बीच में यदि क्वेश्चन आपका सही रहता है तो फिर आपको ए ग्रेड मिल जाएगा। इसके बाद आपको 85 के यदि ऊपर चलते हैं तो फिर क्या होगा, आपका यहाँ पर एस ग्रेड मिलेगा, यानी सबसे ऊपर आपका एस ग्रेड ही होता है। तो यदि आप या एक से दो दिन में यदि आप इस चीज़ को कवर कर लेते हैं, यदि पढ़ लेते हैं तो बहुत ही आसानी से आपको जो है यानी कि 55 से लेकर 64 तक यदि क्वेश्चन आपका सही हो जाता है तो सी ग्रेड वहां पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, अब इसके बाद थोड़ा सा लास्ट में आपको ये हम बात कर लेते हैं कि यदि क्वेश्चन आपको कभी ऐसा होता है कि वो क्वेश्चन आपको समझ में नहीं आ रहा है या नहीं आ रहा है, क्वेश्चन उसका आंसर नहीं आ रहा है, तो उस कैटेगरी में आपका ट्रू फॉल्स की कैटेगरी में आप क्या करेंगे कि यदि ट्रू फॉल्स में यदि क्वेश्चन आप पढ़े हैं तो यदि ट्रू है तो वो ट्रू ही होगा, फॉल्स है तो फॉल्स ही होगा, है ना। लेकिन उसमें यदि आप आ, नहीं पढ़े हैं, आप उसके बारे में नहीं जानते हैं, तो आपका जो ट्रिक होगा वो यही होगा कि वो उसको ट्रू पर ही आपको क्लिक करना पड़ेगा। आप उसको ट्रू पर ही आप क्लिक करिए। क्यों करेंगे? क्योंकि ये इसका जो जो रेशियो है, जो रेशियो ये होता है क्योंकि ट्रू की जो संख्या होती है ज़्यादा होती है। ट्रू की संख्या यानी कि आपका यहाँ पर देख रहे हैं कि यानी कि टेन से फिफ्टीन के बीच में यदि ट्रू फॉल्स आता है तो हम मान के चलते हैं कि इसमें दस क्वेश्चन जो ट्रू हो जाएंगे, मान के चलते हैं हंड्रेड परसेंट श्योर है आपका। फिफ्टीन से लेकर ट्वेंटी के बीच में यदि आपका क्वेश्चन यदि आपका ट्रू फॉल्स का आ रहा है तो मान के चलते हैं कि बारह तेरह क्वेश्चन इसमें आपको ट्रू ही मिल ही जाएंगे। तो इसमें यदि आपका ट्रू, यदि आपको क्वेश्चन नहीं आ रहा है तो आपको ट्रू है, ट्रू फॉल्स है तो इसमें ट्रू आप कर, क्लिक कर देंगे तो आपका क्वेश्चन लगभग लगभग जो है वो सही ही हो जाएगा आपका। ठीक है, तो आप इस तरह से बहुत ही आसानी से आप परीक्षा को पास कर पाएंगे। I hope ये सब सारे पॉइंट्स आप लोगों ने समझ लिया होगा। और जो है इसके बाद यदि कोई आपको कोई कन्फ्यूजन होता है, कोई डाउट, डाउट होता है तो आप जो है कमेंट बॉक्स में जो उस क्वेश्चन को आप क्रिएट कर सकते हैं, आप हमसे पूछ सकते हैं और हंड्रेड परसेंट आपके हम क्वेश्चंस का आंसर आपको हम प्रोवाइड करेंगे। और यदि आप अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आप हमारे चैनल को आप ज़रूर आप सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि इसी तरह की वीडियो जो है आपको हमेशा और लगातार आपको मिलती रहेगी। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।